हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं bajaj housing finance limited के बारे में। देखो, आज एक बारी जो काफ़ी टाइम से इसमें गिरावट चल रही थी वो आज जब वीकली क्लोजिंग हुई है तो हल्की फुल्की अपसाइड आपको देखने को मिली है। यानी कि शेयर की जो क्लोजिंग हुई है वो आपको लगभग डेढ़ सौ रुपये के आसपास देखने को मिल रही है। पॉइंट टू जीरो परसेंट का अपसाइड था और एक सौ तिरपन रुपये का इसका हाई आपको देखने को मिला था और एक सौ बावन पर ओपनिंग हुई थी। यानी कि ओपन आप जो आपको सही देखने को मिला, उसके बाद एक मोमेंटम सही डायरेक्शन में गया, लेकिन उसके बाद फिर से आपको गिरावट देखने को मिल गई। यानी कि सेलिंग प्रेशर जो है वो bajaj housing finance में कॉन्टीन्यूसली आपको देखने को मिल रहा है। इतने दिनों के बाद भी अभी भी आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जब से लिस्टिंग हुई है तो लगभग आठ नौ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, लेकिन फिर भी अगर आप देखो तो पोटेंशियल इस स्टॉक का अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखते हो तो बहुत ज़्यादा है। शॉर्ट टर्म में अभी भी करेक्शन एक्सपेक्टेड है अनटिल और अनलेस इसके क्वार्टर टू के नंबर्स बहुत ज़्यादा शानदार आ जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर एच एस बी सी की एक रिपोर्ट निकल कर आई। इस रिपोर्ट में खुलासा करा गया है bajaj housing finance के बारे में। यहाँ पर बात करी गई है कि bajaj housing finance का जो स्टॉक है वो इस प्राइस से भी सत्ताईस परसेंट की गिरावट दिखा सकता है, यानी कि यहाँ से फर्दर गिरावट एक्सपेक्टेड नज़र आ रही है और ओवरऑल माहौल अभी भी नेगेटिव नज़र आ रहा है। फॉरेन ब्रोकरेज एच एस बी सी ने कवरेज इनिशिएट करी है bajaj housing finance पे और बोला है कि अगर आपके पास इसके स्टॉक्स हैं तो आप इसमें कम कर सकते हो या फिर बिकवाली कर सकते हो, क्योंकि जो रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो है वो अनरीजनेबल नज़र आ रहा है। ओवरऑल जो वैल्यूएशन है बहुत ज़्यादा हायर साइड पे है और valuation implies steep expectation in terms of earning growth and asset under management. H S B C ने यहाँ पर जो टारगेट प्राइस सजेस्ट करा है वो कितना करा है, एक सौ दस रुपये का, हंड्रेड एंड टेन का प्राइस जो है वो यहाँ पर निकल कर आ रहा है। अब देखो, एक रिपोर्ट मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ जिसमें मैंने फ्लिप कैपिटल के बारे में बात करी थी, दो सौ दस के टारगेट थे। फिर अगर आप देखो स्टॉक बॉक्स के एनालिस्ट थे, लगभग एक सौ सत्तर पचहत्तर के आसपास के टारगेट थे। और एक और रिपोर्ट थी जिसका मुझे अभी नाम नहीं याद है, उन्होंने सौ से एक सौ दस के टारगेट दिए थे। और अब एक और इस लाइन में एच एस बी सी आपको नज़र आता है जिन्होंने एक सौ दस के टारगेट जो है वो नज़र दिखाए हैं। एच एस बी ने दो चीज़ों के बारे में यहाँ पर बात करी गई। सबसे पहला तो जो करंट वैल्यूएशन है, अगर हम जीजी मॉडल के हिसाब से देखते हैं तो करंट मॉडल से यहाँ पर दस परसेंट की लॉन्ग टर्म ग्रोथ नज़र आ रही है और सत्रह परसेंट की आर ओ ई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी नज़र आ रही है। इन सारी चीज़ों को अगर हम छोड़ देते हैं तो एन बी एफ सीज़।
जिसका हायर आरओई है, स्टेबल आउटलुक है, स्टीप वैल्यूएशन है, वो बहुत सारे डिस्काउंटेड वैल्यूएशन पर अवेलेबल हैं अगर हम कंपेयर करते हैं Bajaj housing finance से तो। यानी कि ओवरऑल इसका वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा हायर साइड पे है और यहाँ से जो टारगेट है वो काफ़ी हद तक इन्होंने कम दिया है। इन्होंने बोला है कि हमने इसमें गॉर्डन ग्रोथ मॉडल यूज़ करा है जिससे हमारा जो टारगेट निकल कर आता है वो 110 के आसपास निकल कर आता है। तो यहाँ से आप देख कर चल सकते हो कि क्या कुछ चीज़ें जो हैं वो नज़र आ रही हैं। ओवरऑल अगर आप यहाँ पर देखो तो मैंने आपको बताया कि शॉर्ट टर्म में चीज़ें ज़रूर आपके लिए वॉलेटाइल हैं, लेकिन वहीं अगर आपका विज़न जो है वो है तीन साल, पाँच साल, सात साल का, तो फिर डेफिनेटली इस स्टॉक का पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा तगड़ा है, क्योंकि ग्रोथ इसकी अच्छी है, फंडामेंटल्स इसके बेहतरीन है और यहाँ से क्वार्टर टू के जब नंबर्स निकल कर आएंगे तो उसमें भी हमें काफ़ी कुछ क्लैरिटी जो है वो मिल जाएगी कि आखिर ये जो स्टॉक है वो किस डायरेक्शन में जाते हुए नज़र आ सकता है। एक और अपडेट निकल कर आई, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। Bajaj housing finance stock in focus as the AUM crosses 1 lakh crore in the first business update post listing, यानी कि इनके क्वार्टर टू की अपडेट्स निकल कर आई हैं, बिजनेस अपडेट्स निकल कर आई हैं, जिसमें बताया है कि इनका जो AUM है वो एक लाख करोड़ को क्रॉस कर गया और एक बहुत बड़ी बात है। आईआरएफसी का आपने देखा होगा कि काफ़ी टाइम बाद एक लाख करोड़ इसने क्रॉस कर पाया था और Bajaj housing finance अब देखते हो तो इतनी जल्दी यहाँ पर आपको ये चीज़ें देखने को मिल रही है। Bajaj housing finance ने अपने जुलाई सितंबर क्वार्टर के कुछ अपडेट शेयर करे हैं। इस अपडेट में Bajaj housing finance ने बताया कि इनका जो AUM है वो एक लाख करोड़ से ज़्यादा निकल चुका है और जो टोटल AUM है वो आपको 26% की ग्रोथ नज़र आ रही है, जो कि अगर हम इसको लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो 26% की ग्रोथ AUM में एक बहुत बड़ी ग्रोथ मानी जाती है, वो भी एक क्वार्टर के अंदर अंदर। तो जो मैं आपको अभी बोल रहा था कि अगर आपका विज़न लॉन्ग टर्म का है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर ग्रोथ जो है वो बहुत हायर साइड पे है। अब अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कंपनी का जो AR है, यानी कि जो लोन एसेट है वो 89,860 पर था सितंबर क्वार्टर का। अगर हम प्रीवियस ईयर से इसको कंपेयर करते हैं तो वो आपको 70 के आसपास नज़र आ रहा है, यानी कि ये भी बढ़ते हुए नज़र आया। Bajaj housing finance one of the years most successful listing भी नज़र आई, जिसमें 70 के प्राइस का 180 तक पहुंचाया और अभी भी 150 पर ये टिका हुआ है। इन्होंने अपने जो क्वार्टर की अपडेट भी शेयर करी, जिसमें अगर आप देखते हो तो इन्होंने अपने कस्टमर बेस के बारे में बताया, वो आप देख सकते हो। न्यू लोन ग्रोथ बुक जो है वो उसमें भी 14% की ग्रोथ देखने को मिली, यानी कि एक अच्छा खासा सिनेरियो जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। फिर इन्होंने अपनी जो ओवरऑल यहाँ पर इनकी शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो भी शेयर किया। उसमें अगर आप देखो म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग अभी आपको नज़र आएगी लगभग 1.38%, FPI यानी कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर नज़र आएंगे 2.31, एफपीआई जो कैटेगरी सेकंड आती है उसमें ज़्यादा कुछ देखा नहीं जाता है, तो उसमें आपको देखने को मिल रहा है बैंक्स आप देख पा रहे हो point six one, other financial institutions आपको यहाँ पर नज़र नहीं आएंगे। इंश्योरेंस कंपनीज की भी होल्डिंग उतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन आप ये देख पा रहे होगे कि यहाँ पे आपको एफ पी आई काफ़ी तगड़े होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। अब जैसे मैंने एच एस बी सी की रिपोर्ट दिखाई थी, वैसे अब मैं आपको एक और ब्रोकर की सलाह बता देता हूँ। अम्बाला की सलाह है कि bajaj housing finance का शेयर का टारगेट जो है वो 300 से 800 रुपये के बीच में रह सकता है। अब जैसा कि मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर हर एक जो एनालिस्ट है उनका विज़न अलग होता है, उनकी थिंकिंग अलग होती है, तो इस वजह से टारगेट भी और व्यू पॉइंट भी आपको अलग-अलग नज़र आते हैं। तो 300 से 800 रुपये के बीच का यहाँ पर टारगेट रह सकता है, उन्होंने कहा है। वैसे तो यह टारगेट काफ़ी ज़्यादा महत्वाकांक्षी है, लेकिन जिस तरह हाउसिंग लोन की डिमांड और आबादी बढ़ रही है उसे देखते हुए शेयर 800 रुपये का टारगेट बहुत ज़्यादा ईजिली अचीव कर सकता है। मैं आपको यहाँ पर सजेशन दूंगा कि ये जो टारगेट है वो आप शॉर्ट टर्म का लेकर ना चलें, ये आप लॉन्ग टर्म का ही लेकर चलें, तभी आपको ये अचीव होते हुए नजर आएगा। शॉर्ट टर्म में आपको चीज़ें इतनी ज़्यादा ईजी नहीं दिखेंगी। आनंद राठी के एनालिस्ट ने कहा कि कंपनी का ओवर वैल्यूएशन फंडामेंटल अच्छा दिख रहा है, यानी कि ओवरऑल फंडामेंटल अच्छा दिख रहा है, इसके बिजनेस की ग्रोथ आगे अच्छी रहनी है और मौजूदा जो रिटर्न प्रोफाइल है वो भी बेहतर होगा। तो वही सिंपल सी बात निकल के आती है, इसमें कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। शॉर्ट टर्म में फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगी, उस अकॉर्डिंग आप स्ट्रेटेजी बनाएं। लॉन्ग टर्म में ये शेयर आगे जा सकता है, अच्छे परसेंटेज के साथ ग्रोथ दिखा सकता है, तो वो उस अकॉर्डिंग आप यहाँ पर टारगेट देखें। ठीक है, तो ये overall coverage Bajaj housing finance की मैंने आपको एक एक चीज़ें बता दी है। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा, और अगर आपको चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।